नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्राची पाराशर और आप देख रहे हैं ABP Ganga. आज बात करेंगे उस जहालत की जो देश को एक बड़े खतरे की तरफ धकेल रही है, वो खतरा जो दुगनी रफ्तार के साथ बढ़ रहा है। अब तक जिस जमात को दीन बढ़ाने के तौर पर पहचाना जाता था, आज वही जमात कुछ जाहिलों की वजह से बदनाम हो रही है और कोरोना के खिलाफ भारत की जंग को कमजोर कर रही है। आलम तो यह है कि इस मुश्किल वक्त में जो डॉक्टर अपनी जान की परवाह किए बगैर दिन रात एक कर रहे हैं, उन्हीं डॉक्टर के सामने खेला जा रहा है जाहिलयत का नंगा नाच। कोई नर्सों के साथ अश्लीलता कर रहा है तो कोई थूक कर अपनी गंदी सोच को उजागर कर रहा है, तो कहीं शुरू हो गया है एक दूसरे को कटघरे में खड़ा करने का खेल। ऐसे में कई सवाल हैं जिनका जवाब मिलना बहुत जरूरी है। सवाल यह है कि क्या जहालत की हर हद पार करने वाले अल्लाह के बंदे हो सकते हैं? कोरोना के बेशर्म मुजरिमों की आखिर क्या सजा हो सकती है? और सवाल यह भी है कि धर्म की दुहाई देने वाले क्या ये जमाती तहजीब को तलाक दे चुके हैं? और इस बीच ये भी आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी जब सभी राज्यों के सीएम से बात की थी, तब उन्होंने ये भी कहा था कि धर्मगुरुओं को आगे आकर इस वक्त में देश का साथ देना चाहिए।
मेरा आग्रह है कि राज्य स्तर पर आप समाज के गणमान्य व्यक्तियों, सभी संप्रदायों के धर्मगुरुओं, उनकी मीटिंग बुलाकर उनसे आग्रह करें कि वो अपने अपने अनुयायियों को, अपने मतपथ के लोगों को, अपनी विचारधारा के लोगों को इस लड़ाई में भागीदार बनने के लिए, सहयोग करने के लिए समझाएं, उसका नेतृत्व करें। और इस काम के लिए राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर, शहर स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर, इतना ही नहीं, थाने स्तर पर ऐसे समाज के धर्मगुरुओं की मीटिंगें तत्काल कर लेनी।
और इसी विषय पर चर्चा करने के लिए कुछ खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। सूर्य कुमार शुक्ला, पूर्व आईपीएस, लखनऊ से हमारे साथ हैं। स्वामी आनंदगिरी, संयोजक गंगा सेना, प्रयागराज से हमारे साथ हैं। तो वहीं हिफाजत हुसैन आलम, मुस्लिम स्कॉलर, वाराणसी से हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप तीनों खास मेहमानों का ABP Ganga पर। हिफाजत हुसैन आलम साहब, आप ही से शुरुआत करना चाहूंगी। आज जो तस्वीरें सामने आ रही हैं, चाहे वो गाजियाबाद की हो, चाहे लखनऊ की हो, चाहे कानपुर की हो, उसके बाद सवाल ये उठता है कि धर्म की दुहाई देने वाले क्या ये जमाती तहजीब से भी तलाक ले चुके हैं?
जमात जो है उसमें हमारे इस्लाम में जो चीज़ें लिखी हुई हैं उन्हीं के बारे में सिखाया जाता है।
जी,
जमात वाले कभी तहजीब में को गलत नहीं कर सकते। अगर उन्होंने गलत किया तो जमात के नहीं होंगे, पहली चीज़।
हम्म।
वो कैसे गए, कहाँ से गए वहाँ, ये जो थूका है और जो अश्लील हरकत की बात आ रही है उस पर तो मुझे यकीन ही नहीं हो रहा है, क्योंकि उसका ना कोई वीडियो है ना कोई सबूत है, और डायरेक्ट उन्होंने आरोप लगा दिया कि जमात के लोगों ने, जब जमात के लोग वहाँ थूके एक दिन पहले की घटना, मैडम एक मिनट, मैम एक मिनट, मेरे सब
हम्म। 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 नहीं तो आलम साहब, आलम साहब देखिए, आपको बहुत जल्दी मुझे बीच में रोकना पड़ रहा है, लेकिन आप क्या कह रहे हैं? नहीं आलम साहब, आपको मुझे बीच में इसलिए रोकना पड़ रहा है कि वो नर्सेज जो दिन रात सेवा कर रही हैं वो झूठ बोलेंगी, वो गलत बोलेंगी, गलत शिकायत दर्ज करवाएंगी।
जी जी उनकी नहीं नहीं वो हमारे देश सुन लीजिए, नहीं नहीं वो ठीक बोलेंगे। मेरा कहना बस इतना सा है कि जो दिल्ली में हरकत हुई, थूकने की हरकत हुई या जो भी आरोप लगे जमातियों पर, ठीक है, तो आप जो जमात के मरीज रखे गए हैं या क्वारंटाइन किए गए हैं उनके यहाँ वीडियो रिकॉर्डिंग या सीसीटीवी कैमरे क्यों नहीं लगवाए गए? क्यों ऐसी शिकायत आने दी जा रही है?
नहीं, आप कहना क्या चाह रहे हैं आलम साहब, आप क्या कहना चाह रहे हैं? आप, आप क्लियर नहीं कर पाए।
अगर वहाँ हमारा, मैं कहना यह चाह रहा हूँ कि शासन शास
आप एक तरफ कह रहे हैं कि वो जमाती नहीं हो सकते, आप दूसरी तरफ कह रहे हैं कि वहां हम सीसीटीवी लगवा दें। और भी मरीज हैं सर देश में, उन पर भी तो ध्यान देना है ना।
इसमें हमें षड्यंत्र की बू आ रही है। नहीं नहीं, आप तमाम ऐसे हॉस्पिटल है जहाँ सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, वहाँ उनको क्वारंटाइन करा सकती थी। और दूसरी चीज़ ये कि जब राहुल गांधी जी ने, जैसे कि एक हमारे देश में मतलब एक माहौल बनाया जा रहा है जमात के प्रति, मुसलमानों के प्रति, कि कि इनको बदनाम किया जाए, जो मुझे लग रहा है, जो मैं मुझे समझ में आ रहा है, क्योंकि सबसे सबसे बड़ा मुद्दा जो है देश में,
अरे सर, सर मुश्किल का वक्त है सर, सुनिए सुनिए आलम जी, देखिए देखिए सर, मुश्किल का वक्त है, पूरे देश पर मुश्किल है, किस तरीके की मुश्किल है ये आपसे और मुझसे तो छिपा नहीं है। ऐसे में किसी के पास इतना समय है कि वो बदनाम करेगा, वो नर्सेज झूठ बोलेंगी?
मैम, जो जो देश में सबसे बड़ा सवाल आया कोरोना के आते ही, जो मुसीबत आई हमारे देश में, उस सब उसमें ये आया कि जब 30 जनवरी को कोरोना का पहला पेशेंट देश में मतलब दर्ज हुआ, तो माननीय राहुल गांधी जी ने उसको चेतावनी दी और रोका और कहा कि भारत सरकार संभल जाए और जो लॉकडाउन मतलब गरीबों को न करके, हम भारतीयों को न करके, जो हवाई जहाज से विदेशी अमीर आने वाले थे उनको अगर लॉकडाउन कर दिया जाता तो पूरे देश में कोई मुसीबत नहीं आती।
जी। जी, हम्म। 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 आलम जी, आलम जी, आलम जी, आलम जी, आलम जी, आपकी बात देखिए समझ से परे है।
तो इस कमी को छुपाने के लिए ये भूमिका
जो मुद्दा हम उठा रहे हैं, जो सवाल मैं उठा रही हूं, उसका जवाब दीजिए ना सर। आपने कहा षड्यंत्र हो रहा है, कौन षड्यंत्र कर रहा है सर? वो लोग जो अपनी जान जोखिम में डालकर सेवा कर रहे हैं देश की, मरीजों की सेवा कर रहे हैं।
उसी जो गलती नहीं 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 वो तो नहीं, डॉक्टर तो इस वक्त ईश्वर के दूसरे रूप के तौर पे काम कर रहे हैं।
तो फिर
डॉक्टरों को हम नहीं बोल रहे हैं, डॉक्टर हमारे लिए फरिश्ता हैं और जो कोरोना के मरीजों के पास देखते ही लोग भाग जाते हैं।
तो हिफाजत हुसैन आलम जी, आप ही मुझे समझा दीजिए, आप मुझे पहले समझाइए सर, सिंपल वर्ड्स में समझाइए आप मुझे, आप क्या कहना चाह रहे हैं सर?
हाँ, और नर्सें और जो सफाई कर्मी हैं बेचारे, उनके मैं साथ हूँ।
एक तरफ आप साथ हैं, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं षड्यंत्र हो रहा है, आप प्रूफ मांग रहे हैं, आप वीडियोस मांग रहे हैं।
मैं सिंपल वर्ड में सम, समझाना आपको चाहता हूँ। नहीं नहीं, सिंपल वर्ड में समझाना चाहता हूँ कि सभी लोगों का भरोसा नहीं ना किया जा सकता।
हम्म
कुछ लोग उसमें से गलत भी हो सकते हैं, जैसे सारे मुसलमान गलत नहीं है, जमात वालों ने कुछ गलतियां की हैं, वैसे एक आध नर्स डॉक्टर भी गलत हो सकते हैं, गलत आरोप लगा सकते हैं।
ठीक है, अब आप ये कह रहे हैं आलम जी, आप ये कह रहे हैं कि जो लोग सेवा कर रहे हैं इस मुश्किल वक्त में उनसे उनसे सबूत मांग लिया जाए, वो झूठ बोल रहे हैं, ये ये समझ से परे है। सूर्य कुमार शुक्ला जी, सूर्य कुमार शुक्ला जी, ठीक है आलम जी, हमने सुन लिया आप क्या कह रहे हैं और आप क्या समझाना चाह रहे हैं, समझ लिया हमने।
पूरे लोग, आप पूरे पूरे लोगों को कह रही हैं, मैं सिर्फ मैं सिर्फ कुछ लोगों से बोल रहा हूं। हमारे बनारस में हम हमारे बनारस में हमारे हमारे वाराणसी में एक व्यक्ति दिल मोहम्मद नाम,
सूर्य कुमार शुक्ला जी, इस मानसिकता को आप क्या कहेंगे, कैसी मानसिकता है ये? जो लोग सेवा कर रहे हैं वो शिकायत कर रहे हैं तो प्रूफ मांग रहे हैं लोग।
आ, मैडम ये इसमें हिंदू मुस्लिम की बात कहीं दूर दूर तक नहीं आती और ना ही उठाई जानी चाहिए।
नहीं नहीं, प्रूफ तो देना ही पड़ेगा, भारत का संविधान है, कोर्ट में आपको बताना ही पड़ेगा। पहले कोई मुजरिम नहीं साबित हो जाता है जब तक कि उसको मुजरिम
जो
आलम जी सुन लीजिए, आलम
बना,
छेड़खानी किए हैं
जी,
आपको सबूत तो देना
वो
आलम जी सुन लीजिए,
ही पड़ेगा, बिना सबूत के किसी पर आरोप नहीं लगाया
बदतमीज हैं,
देखिए
जा सकता है।
गुंडे हैं, उन पर सीधा मुकदमा कायम करके उन पर कार्रवाई कर देना चाहिए और सीधा जो छेड़खानी किए उनको पकड़ के उन पे उचित कार्रवाई कर दीजिए।
वक्त जाया मत कीजिए मेरा, सुन लीजिए।
इसको कोई हिंदू मुस्लिम इशू थोड़ी बनाने की जरूरत है।
हम्म
और ये स्वयं जुर्म है कि जब धारा 144 घोषित है तो देश का कानून किसी और मजहबी कानून के ऊपर होता है।
हम्म
हमको पहले वतन परस्ती अपने सबको साथियों को सिखानी है, उसके बाद अपनी कौमी एकजहती और कौमी एकता सिखानी है।
जी। हम्म
तो ये सब लोग समझ लें, इसमें हिंदू मुसलमान कोई ना करे। ये कुछ लोग गड़बड़ जरूर कर रहे हैं जो सोशल मीडिया पे तमाम तरह की सांप्रदायिक बातें कर रहे हैं, इनको भी रोकने की जरूरत है कि एक सौ तिरपन ए
हम्म
जी जी
भारतीय दंड विधान में ये स्वयं जुर्म है कि सांप्रदायिकता फैलाना, सांप्रदायिकता के भेद फैलाना।
जी।
और ये मौलाना साहब से भी अपील करूंगा कि इसको हिंदू मुस्लिम से ऊपर रख करके ये कहिए कि जो गलती करे उस पर कानूनी कार्रवाई कर दीजिए, उसमें कोई बिल्कुल सही बात है, किसी कौम किसी जात सारे लोग अच्छे नहीं होते, सारे लोग बुरे नहीं होते,
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपका
हम्म
हर बिरादरी में कुछ लोग होते हैं जो गड़बड़ करते हैं, बदतमीज होते हैं, अज्ञानी होते हैं, और उनको जो आप कहना चाहें।
समर्थन कर रहा हूं।
अच्छा, दूसरी एक और बात होती है कि कुछ लोग
जी।
मैंने यही तो कहा कि वो या तो वो जमात के नहीं होंगे, उसको गलत लोगों को पकड़ के बंद कर
गुंडे बदमाश जो हर मोहल्ले गांव में होते हैं, एक परसेंट, वो एक
आलम जी सुन लीजिए, देखिए
दिया गया है, वो जमात के
परसेंट लोग जो
आलम
नहीं होंगे।
हैं उन पर एक, हाँ बिल्कुल, एक, एक परसेंट
जी भरपूर मौका दिया है आपको, अब सुनिए आप।
ठीक है,
लोग जो हैं, जो गुंडे बदमाश जो मौके की तलाश में रहते हैं कि कब पुलिस से नाराज हैं, प्रशासन से नाराज हैं, कोई किसी शासन से नाराज हैं, तो वो क्या करते हैं, मौके का फायदा उठा के कहीं पथराव करेंगे, कहीं कोई पॉलिसी घोषित हुई तो उसका विरोध इसलिए करेंगे कि उनको किसी मामले में जेल हो गई थी, इसलिए नाराज रहते हैं।
हम्म हम्म जी। हम्म
तो ऐसे गुंडों बदमाशों का एक ही इलाज है कि जैसे कौवा मार के टांग दिया जाता है तो नमूने की कड़ी कार्रवाई, ताकि बाकी सब इज्जत से हिफाजत से रहें।
कौवे की तरह टांग दीजिए उनको, सख्त कार्रवाई, जैसे माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि एनएसए लगा दीजिए उन पर जो इस तरह की गुंडागर्दी करें।
हम्म।
अब अगली बात कि कुछ लोग होते हैं जो थोड़ा सा आ, जिनकी आदत होती है कि कोई बात आई तो उसका विरोध करना उनका फैशन होता है, ऐसे लोगों पर ये ज्यादा खतरनाक होते हैं।
जी। हाँ।
जैसे जो एक आदमी को कोरोना फैलाना कम बड़ा जुर्म है, लेकिन ये बहुत बड़ा जुर्म है कि आप कोरोना जानते हुए इलाज के लिए न भेजिए और उनको बहका दीजिए कि हमारा धंधा चलता रहे, लोग हमारे पास आते रहें, हमारा व्यवसाय है, उसी से हम फल फूल रहे हैं।
बिल्कुल सूर्य कुमार शुक्ला जी, इसी सोच पर हम चर्चा कर रहे हैं।
तो ये इस तरह के लोग ज्यादा
बिल्कुल इसी सोच पर हम चर्चा कर रहे हैं कि ये सोच कितनी घातक हो रही है ऐसे वक्त में जब एकजुटता की जरूरत है, ऐसे वक्त में जब हमें एक दूसरे के साथ की जरूरत है, इस तरीके के लोग सामने आ रहे हैं।
बहुत बहुत घातक है। जो लोग अपने अपना धंधा चलता रहे इसके लिए वो
बिल्कुल
हिंदुस्तान का
कोरोना की चिंता नहीं कर रहे, लोगों को
ठीक है, लौटूंगी आपके
हिंदुस्तान का
बहका देते हैं
पास सूर्य कुमार
99
कि
शुक्ला जी,
परसेंट नहीं
अरे तुम तो
आलम जी आपके पास मैं
100 परसेंट मुसलमान
तर जाओगे, तुम तो।
आऊंगी, और मेहमान है जाने दीजिए।
लॉकडाउन का पालन कर रहा है।
ठीक है आलम जी, सुन लिया आपका, आपका सुन लिया आप जो कह चुके हैं। स्वामी आनंद गिरी जी भी हमारे साथ हैं। स्वामी आनंद गिरी जी, आपसे सवाल मेरा ये है, जैसा कि सूर्य कुमार शुक्ला जी ने कहा कि इस वक्त वक्त ये है कि पूरा देश एकजुट हो जाए, ये कितना सही है कि हम कुछ घटनाओं को लेकर एक समुदाय विशेष को टारगेट कर देते हैं, एक अलग तरीके की जंग छिड़ जाती है सोशल मीडिया पर, एक अलग तरीके का हमें माहौल देखने को मिलता है ऐसे वक्त में जब इस देश को जरूरत है कि हम साथ मिलकर लड़ें इस गंभीर बीमारी से।
निश्चित तौर पे ये देश ही नहीं पूरी दुनिया इस समय भयानक स्थिति से गुजर रही है और ऐसे समय में ये जो मरकज वाला वाकया आया है, इससे भारत की जो तैयारियां वो टूट के रह गई है।
हम्म। हम्म।
ये इस कदर की हरकतें कैसे कर सकते हैं जो भगवान को पढ़ रहे हैं, जो अल्लाह की इबादत पांच टाइम के नमाजी हैं, और कोई साधारण मुसलमान करता शायद तो उन पर इतना ध्यान नहीं जाता।
हम्म।
देश और दुनिया क्या देख रही है कि ये वो लोग हैं जो चौबीसों घंटा अल्लाह की इबादत में रहते हैं और वही करते हैं। वो लोग थूक रहे हैं, महिलाओं के साथ अभद्रता कर रहे हैं और उनके मौलवी, उनके मौलाना लगातार बयानबाजी कर रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से कि कोरोना कुछ नहीं होता है, ये काफिरों का आ, काफिरों का गुनाह है, काफिरों का रोग है, ये मुसलमानों को नहीं लगता है। तो इस प्रकार की बातों से निश्चित तौर पे आदरणीय प्रधानमंत्री जी की आस्था को ठेस पहुंच रही है।
हमारे मौलाना नहीं, हमारे मौलाना ने पूरे देश में नमाज मस्जिदों में पढ़ने के लिए मना कर दिया है।
जो व्यक्ति 24 घंटा जग करके केवल और केवल देश की रक्षा के लिए हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहा है, हाथ लगातार मोदी जी कह रहे हैं कि इस समय मानव धर्म
वलमाओं ने, हमारे पूरे देश के वलमा और मौलाना भारत सरकार के, भारत के साथ हैं। हमारे हिंदुस्तान
लेकिन लेकिन
निभाइए, और मुझे
में किसी भी
आनंद जी,
लगता है कि
मस्जिद में,
आनंद जी,
मानव नर सेवा ही
आप हमारे वाराणसी में मैं
आनंद जी,
नारायण सेवा हमारे यहाँ कहा आ गई है।
रहता हूँ, हिंदुस्तान में नहीं जा पा रहा हूँ।
ठीक है आलम जी, आऊंगी आपके पास, हिफाजत जी आऊंगी आपके पास, लेकिन आप बताइए सर, जिस तरीके से ये कह रहे हैं आलम साहब कि षड्यंत्र किया जा रहा है, षड्यंत्र की बू आ रही है, उस पर आप क्या कहेंगे?
नर सेवा से बड़ी कोई सेवा नहीं।
कौन लोग हैं जो षड्यंत्र कर रहे हैं ऐसे वक्त में जब मुश्किल वक्त है?
मेरा इस मेरा इस पे इतना ही कहना है, मेरा मेरा इस पे इतना ही कहना है कि ये षड्यंत्र नहीं है। आप इसको समझने की कोशिश करिए।
हम्म।
एक जिम्मेदार नागरिक की भूमिका निभा करके जितने मरकज में जाने वाले लोग थे उनकी लिस्ट आप खुद जारी कर दीजिए ना।
हम्म। जी।
आप तय कर लीजिए कि भाई इतने लोग थे, इनकी जांच कर लीजिए, क्वारंटीन में रख दीजिए। क्यों नहीं आप ऐसा करते, क्यों नहीं आगे बढ़ते आप? और किसी भी धर्म के लिए कोई व्यक्ति क्यों षड्यंत्र करेगा?
हमारे वाराणसी में आप जिला प्रशासन वाराणसी जान रही को पता है कि सारे लोगों को हम लोग जो हमारे मरकज में गए थे, हम लोगों ने क्वारंटाइन भेजा
इस देश का संविधान सबके लिए एक जैसा है, कोई किसी के लिए षड्यंत्र के लिए समय नहीं है। यहाँ हर एक व्यक्ति अपनी जान को बचाने बैठा हुआ
हम्म।
और सीएम दीनदयाल उपाध्याय जिला चिकित्सालय से उनको सर्टिफिकेट मिल के दिल मोहम्मद जी हमारे खुद मोहल्ले के हमारे मस्जिद के हैं, वापस आए हैं।
है, लोग घरों में बंद है, हम अपने मंदिरों को बंद करके बैठे हुए हैं। ऐसी स्थिति में इस प्रकार की बेतुकी बातें कर रहा कि कोई षड्यंत्र कर रहा है, यह कोरी बेनामी है और अपनी गलतफहमी को, अपनी गलतियों को छुपाने का एकमात्र नमूना है।
नहीं तो फिर ठीक है आनंद जी, आनंद जी आपको आपको बीच में रोक रही हूँ, आपको बीच में रो, रोक रही हूँ आनंद जी। हिफाजत हुसैन साहब, आप ये कह रहे हैं कि आप जिम्मेदार हैं, आप भेज रहे हैं क्वारंटाइन में उन लोगों को जो कि मरकज से वापस आए हैं, बहुत अच्छी बात है, जिम्मेदारी दिखनी जरूरी है, लेकिन आप उन लोगों पर किस तरीके से अलग स्टैंड ले लेते हैं?
वो खुद जा रहे हैं, खुद जा रहे हैं हम लोग के अपीलों पर।
हिफाजत हुसैन साहब, आपने मेरे पहले सवाल पे जिस तरीके का जवाब दिया था, आपको लगता है वो स्वीकार्य है?
जी जी जी। नहीं नहीं, मेरा जवाब ये है मैम, नहीं नहीं मैम, मेरी बात सुन लीजिए एक मिनट। मेरा कहना ये है बस कि वहाँ अगर जब संदिग्ध मतलब जब विश्वास टूट रहा था तो सीसीटीवी कैमरा प्रशासन लगा देती तो क्या हर्ज रहता, दूध का दूध पानी का पानी हो जाता।
हम्म। विश्वास तो आज टूटा है ना सर, विश्वास तो आज टूटा है ना सर।
वो हमारे समाज से भी बहिष्कृत किए जाते हैं, हम अपने समाज से भी ऐसे लोगों को बहिष्कृत करेंगे।
महिलाओं की महिलाओं की इज्जत करना इस्लाम सिखाता है ना, सिखाता है ना।
हम अपने मजहब,
वो वो महिलाएं वो महिलाएं
इसीलिए तो कह रहा है कि अगर हमें सबूत के साथ मिल गया तो हम लोग उसको अपने समाज से बहिष्कृत करेंगे।
आप सबूत मांग रहे हैं सर, कैसी बातें कर रहे हैं आप, कैसी बातें कर रहे हैं आलम साहब?
हम लोग समाज से
आपको जिस वक्त अपने समाज को समझाना है, आपको संदेश देना है, आप सबूत मांग रहे हैं, आप सबूत मांगेंगे ऐसे वक्त में?
हम तो कह रहे हैं प्रशासन सीसीटीवी कैमरा लगा दे, जो मुसलमानों में विश्वास टूट रहा है। हम समझा रहे हैं मैम, हम समझा रहे हैं, हम सम, हम समझा रहे हैं अपने समाज को। हम हम यहाँ बनारस में मेरा प्रशासन जानता है, हम लोग लोगों को समझा रहे हैं। मेरे घर के आसपास अगल बगल जहाँ भी भीड़ लगती है हम लोग प्रशासन के साथ रहते हैं।
हम्म। नहीं आलम साहब देखिए, मुझे क्लियर कर दीजिए, आप ABP Ganga के दर्शकों को आवाज मिल रही है मेरी?
आपकी आवाज़ नहीं आ रही जी, आ रही आ रही आ रही आ रही मैम जी बोलिए।
आप ABP Ganga के दर्शकों को जो आपको देख रहे हैं, आप क्या संदेश देंगे? देखिए, आपने सबूत मांगा, उसे ना तो मैं स्वीकार करूंगी, ना समाज स्वीकार करेगा, ना ये देश स्वीकार करेगा।
हाँ,
सबसे पहले वो आपकी गलती है। दूसरा ये, आप संदेश दीजिए ना सर, आप बोलिए ना उन लोगों को जो क्वारंटाइन में रखे गए हैं कि आप फॉलो कीजिए प्रशासन को।
संदेश मैं ये दे रहा संदेश मैं ये देना चाहता हूँ कि संदेश मैं ये देना चाहता हूँ कि अगर कोई हमारे देश के डॉक्टरों पर थूकता है या पत्थर चलाता है या उनके साथ कोई अश्लील हरकत करता है तो हमारा पूरा मुस्लिम समाज, पूरा देश उनका बहिष्कार करेगा और उनको अपने समाज में दोबारा दाखिल होने हम लोग नहीं देंगे अगर ऐसा उसने हरकत किया है, क्योंकि इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता है।
हम्म। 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 हम्म।
जो हमारी सेवा कर रहा, हमारे दिन लिए दिन रात डॉक्टर मर रहे हैं, पुलिसकर्मी बेचारे जगह जगह जाके खाना बांट रहे हैं, वो अपने जान की परवाह किए बगैर कि किसको कोरोना है किसको नहीं है, भूखे नहीं रहने दे रहे हैं समाज में लोगों को।
हम्म।
पुलिसकर्मियों के लिए हम उनके साथ हैं, हम उनके सहयोग में हैं और हम देश के साथ हैं।
हम्म। यही तो चाह रही थी सर मैं, हिफाजत हुसैन आलम साहब।
मैम आपकी बात इतनी अच्छी लगी कि सोशल मीडिया पर जो किसी धर्म को वो लिया जा रहा तो जी
बिल्कुल, देखिए यही मैं चाह रही थी, यही तो मैं आपसे पूछ रही थी। आपने सबूत मांग के, आपने सबूत मांग के खामखा सवाल खड़े करवा लिए सर। यही तो मैं आपसे कहना चाह रही थी कि आप, आप यहां पर बैठकर अपने लोगों को समझाइए।
मैम सब सबूत इसलिए मैंने मांगा मैम कि मेरा अभी भी मांग है, अभी डिमांड है सरकार से कि जहां मुस्लिम लोगों को, जो जमात से, मुस्लिम लोगों नहीं, जो जमीयत से जुड़े हुए लोग हैं, जमात से जुड़े हुए लोग हैं, उनको अगर क्वारंटाइन किया जा रहा है तो मुस्लिम समाज में एक सोशल मीडिया के द्वारा ये भी फैलाया जा रहा है कि ये गलत है, उनको बदनाम किया जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसको सरकार अपनी छवि को अच्छा रखने के लिए वहाँ सीसीटीवी कैमरा लगा दे, जिससे सरकार की छवि बनी रहे और वो जो गलत कर रहा है उसकी छवि जनता के सामने आए और मुस्लिम समाज में हम जैसे लोग सरकार का सहयोग कर।
हम्म। अच्छा ठीक है सर, सारा फोकस हो जाए उन मरीजों के लिए जो जमात से आए हैं, जिन्होंने गलती की है, जिन्होंने गलती की है, जिन्होंने छुपाया है, उन पर सारा फोकस हो जाए, और जो बाकी के मरीज हैं उनका क्या? ऐसे वक्त में सर साथ आइए, सबूत मत मांगिए।
नहीं नहीं सारा फोकस नहीं मैम, बस थोड़ा नहीं नहीं बहुत से हमारे उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के पास, उत्तर प्रदेश, आप सच बोल रही हैं मैम, आपकी बात को मैंने कहा, आपने इतनी अच्छी बात बोली कि जो सोशल मीडिया पे किसी धर्म को टारगेट किया जा रहा है, हम तो वही चाहते हैं।
नर्स झूठ नहीं बोलेंगी, झूठ नहीं बोलेंगी नर्स।
ये जो गलत करता है किसी धर्म का नहीं होता है, किसी मजहब का नहीं होता है मैम।
ठीक है आलम साहब, मुझे लगता है कि शायद आप क्लियर नहीं है कि आपको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है।
और जमात में जो विदेशी आए, एक नहीं नहीं एक छोटी सी बात सुन लीजिए मैम,
एक तरफ सबूत मांग रहे हैं, दूसरी तरफ समर्थन कर रहे हैं। ठीक है, बीच में आपको रोक रही हूँ, बीच में रोक रही हूँ आपको, क्योंकि यहाँ पर वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, छोटे से ब्रेक का वक्त है।
नहीं समर्थन तो मैं।
वापस लौटेंगे और चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और यही जानेंगे कि कोरोना के बेशर्म मुजरिम हैं, इनके साथ क्या किया जाए और कैसे ये जो गंदी मानसिकता है, जो सोच पनप रही है ऐसे मुश्किल वक्त में, इसे खत्म किया जाए। छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। लगातार खास चर्चा जारी है, लेकिन जिस तरीके की घटनाएं सामने आ रही हैं इस मुश्किल वक्त में, उसके बाद गुस्सा कैसे पनप रहा है और क्या प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं वो आपको सुनवाते हैं। भाजपा सांसद बृजभूषण शरण ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
इनके कुछ लोगों के कारण पूरा समाज के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो रहा है। लेकिन हमारा कहना है कि इस पर कड़ा कानून होना चाहिए, कड़ा कानून बनाना चाहिए और ऐसा दुर्व्यवहार जो लोग करते हैं और समाज को, देश को खतरे में डालने की कोशिश करते हैं, ये देशद्रोह से कम नहीं है। इनको, इनके लिए अधिकतम फांसी की सज़ा का प्रावधान किया जाए। यहाँ तक कि अगर ये नहीं मानते हैं तो इनके ऊपर गोली चलाने में भी कोई हर्ज नहीं है।
और खास मेहमान लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। सूर्य कुमार शुक्ला जी, आपके पास आऊंगी क्योंकि कानून का जिक्र भी सांसद साहब ने किया है और वो कह रहे हैं कि कानून में बदलाव की जरूरत है, ऐसे लोगों को या तो फांसी दे दी जाए या फिर गोली मारने में भी कोई हर्ज नहीं है। किस तरीके से आप इस बयान को देखते हैं और क्या कुछ आप कहेंगे कानून को लेकर और ये जो घटनाएं आ रही हैं इनको लेकर?
देखिए, जहां तक कानून की बात है तो ऑलरेडी देश में इस तरह की स्थितियों के लिए सारे कानून बने हुए हैं।
हम्म।
अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने जैसे कहा कि हम एनएसए लगा देंगे।
हम्म।
अब ये ये वाली बात जैसे राष्ट्रपति फिलीपीन के हैं, उन्होंने कहा जो नहीं माने उनको गोली <laughs> मार दी जाए, तो ये थोड़ी सी ज़्यादा बढ़कर कहने वाली बात है।
जी। हम्म।
लेकिन गोली तब मारी जाती है जब कोई और रास्ता नहीं रह जाए।
जी।
और एक मूल सिद्धांत होता है कानून का कि कम से कम बल का प्रयोग करके इस स्थिति पर काबू कर लिया जाए, ये मूल सिद्धांत है और लोकतंत्र की भावना के भी अनुरूप है और मानव का और समाज की सुरक्षा के लिए भी जरूरी है कि अगर कोई व्यक्ति नहीं मानता, गोली तब मारी जाती है जब आखिरी रिसॉर्ट होता है, मतलब अब कोई और रास्ता नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
तो अभी ऐसी स्थिति मेरी समझ से नहीं आई है कि गोली मारने की जरूरत पड़ेगी।
हम्म।
इनको गिरफ्तार कर लिया जाए जो इस तरह के बदतमीजी कर रहे हैं और उनको जेल डाल दिया जाए, कड़े कानून जो ऑलरेडी।
लेकिन सूर्य कुमार शुक्ला जी, सूर्य कुमार शुक्ला जी, आपको लगता है कि कोई रास्ता छोड़ा है थूक देना, नर्सेज के सामने आप अश्लीलता कर रहे हैं, आप आइसोलेशन वार्ड में हैं, आप नई नई चीज की डिमांड कर रहे हैं, ये ये क्या संदेश दे रहा है?
जी। जी। ये जो बताया तो इस तरह के ये विकृत मानसिकता के कुछ लोग होते हैं और वो हम लोगों ने तो बहुतों को देखा है, ये ज्यादा नहीं होते, एक परसेंट होते हैं ज्यादा से ज्यादा।
हम्म। हम्म।
तो इनको तो कड़ी कार्रवाई की जरूरत है कि तुरंत इनको अरेस्ट करो और अरेस्ट करके गोली मारने की जरूरत तब पड़ेगी अगर वो कोई ऐसी हरकत करें कि पुलिस पे अटैक करते हैं, जैसे पथराव की घटना आई, अगर इस तरह कोई पुलिस पे गोली चलाता है तो पहले से सिद्धांत स्पष्ट है कि बुलेट फॉर बुलेट, कि अगर कोई गोली चलाता है तो गोली मारी जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर वो गिरफ्तार हो सकता है तो गिरफ्तार करके जेलों में डाला जाएगा।
हम्म।
और लेकिन ये सबके लिए नहीं, बाकी सारे निन्यानवे प्रतिशत लोग अच्छे लोग होते हैं, वो नहीं इस तरह की गुंडागर्दी चाहते। और हमें ये भी चाहिए कि इस प्रकार की बातों से हम अपने कोरोना महामारी की देश की लड़ाई को कमजोर ना होने दें, उस पर ध्यान रखें।
लेकिन ये जो कुछ ही लोग हैं ना सर, यही खतरे को और भी ज्यादा बढ़ा रहे हैं। ये कुछ लोग अगर समझ जाएं और इस वक्त अपनी जहालियत को छोड़ दें तो शायद वो जो खतरा वो जो खतरा बढ़ रहा है देश की तरफ वो कम हो जाएगा।
ये हाँ, ये बढ़ा रहे हैं, बिल्कुल।
स्वामी आनंद गिरी जी, ऐसे में सर जिम्मेदारी बनती है उन लोगों की भी जो धर्म गुरु हैं, उन लोगों की भी जो समाज के ठेकेदार हैं, उनको भी तो आगे आना चाहिए ना सर। वो भी तो समझाए ना आगे आके कि इस वक्त आप एक दूसरे में टकराव मत पैदा कीजिए।
बिल्कुल जरूरी,
पूरे देश में पूरे देश में सारे धर्म गुरुओं ने मस्जिदों
आलम जी,
निश्चित तौर पे आगे
में नमाज बंद कराई,
हिफाजत हिफाजत जी, हिफाजत
आना चाहिए और हम लगातार हमारे
भीड़ लगाने की कोई शादी
जी, आपसे सवाल नहीं था, आपके
आदरणीय मुख्यमंत्री
शादी कैंसिल करा धर्म
पास आऊंगी,
योगी
गुरु का हमारे धर्म गुरु।
आऊंगी आपके पास।
आदित्यनाथ जी के निर्देशों का लगातार हर मंदिर, हर संस्था, हर धार्मिक व्यक्ति पालन कर रहा है।
और भारत से पहले मक्का मदीना लॉकडाउन हुआ,
उसके साथ साथ में हम लोग
सुन लीजिए सर, सुन लीजिए,
भारत से पहले मक्का मदीना
लगातार आम
सुन लीजिए।
लॉकडाउन हुआ।
जनमानस को समझा रहे हैं। नवरात्रि का नवरात्र नवरात्रि का इतना बड़ा पर्व बीता हमारे यहाँ, हमने जनता को समझाया, कोई मंदिर में नहीं आया, कोई गैदरिंग नहीं हुई। रामनवमी का इतना बड़ा पर्व आया, अयोध्या से लेकर के काशी से लेकर के प्रयाग के सारे घाट सुने मिले। ये केवल और केवल हिंदू धर्मगुरुओं की मुस्तैदी का ही एक नतीजा है कि हर व्यक्ति ने बात को सुना। अब रही बात मुस्लिम समाज के लोगों की, तो ये इनको समझना पड़ेगा। ये वास्तविक में आपने एक शब्द प्रयोग किया था, जाहिलों की जो फौज है, ये जाहिलों के ऊपर में एक इंक्वायरी बैठनी चाहिए, जो इंक्वायरी ये तय करे कि इनकी एजुकेशन कैसी की जा रही है। जब ये नर्सों के साथ ऐसा बर्ताव कर रहे हैं, सबूत मांग रहे हैं, तो मुस्लिम बहन बेटियां जो धार्मिक भावना रखती है वो मस्जिदों में जाती होगी इनके पास, तो उनके साथ क्या होता होगा?
नहीं आनंद गिरी जी देखिए, मेरा सवाल ये है, आनंद गिरी जी, आनंद गिरी जी देखिए, हिंदू धर्म गुरुओं ने क्या किया आप जैसा बता रहे हैं।
भाई साहब सबूत मांग रहे हैं तो सबूत मांगना कोई गलत है?
हिफाजत हुसैन जी सुन लीजिए, हिफाजत हुसैन जी आपको चर्चा में लाऊंगी, सवाल कर रही हूं मैं स्वामी आनंद गिरी जी से सवाल कर रही हूं।
क्या विवेचना नहीं होगी मुकदमे की? क्या पुलिस सबूत नहीं मांगेगी? क्या कोर्ट सबूत नहीं मांगेगी?
हिफाजत जी, हिफाजत जी देखिए चुप हो जाइए। आनंद गिरी जी, मेरा सवाल आपसे ये है कि वो जो कुछ लोग सामने आ रहे हैं, जैसा कि सूर्य कुमार शुक्ला जी ने कहा कि कुछ लोग हैं जो इस तरीके की जहालत कर रहे हैं, तो क्या ये सही है कि उन कुछ लोगों के बिहाव पे हम एक संप्रदाय विशेष को टारगेट कर लें और उस पूरे संप्रदाय पर हम उंगलियां उठाने लगे, हम टिप्पणी करने लगे? क्या ये सही है? वो भी तब ऐसे वक्त में जब हमें एकजुट होना है, पूरे भारतवर्ष को अपनी पहचान दिखानी है।
बिल्कुल भी नहीं। मुस्लिम हमारा अभिन्न अंग है, भारत का हिस्सा है और यहाँ का हर एक नागरिक एक जैसा है। हम रोज यहाँ पर एक हजार से अधिक लोगों को भोजन प्रसाद बांटते हैं, खिलाते हैं गरीबों को। उसमें करीब 10 से 15 बच्चे मुस्लिम साथ में जुड़े हुए हैं। मुस्लिम आम जनमानस में बहुत अच्छी इस कोरोना को लेकर के जागरूकता बढ़ी है। बट ये जो मरकज वाले लोगों ने, ये तब्दीली वाले लोगों ने जो एक जाहिलत दी है, ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है कि ये कैसी एजुकेशन देने वाले हैं। ये वहां तैयार होकर के सबको कुरान पढ़ाने वाले थे, क्या यही कुरान का भाव था? कभी हो नहीं सकता। इसलिए आवश्यक है कि इन लोगों पे कड़ी कार्रवाई हो और कोई भी धर्म का गुरु इस प्रकार की हरकत करने से पहले सोचे। धर्मगुरु का दायित्व है कि सरकार के साथ खड़ा हो, धर्मगुरु का दायित्व है कि वो जनमानस के साथ खड़ा हो। आज आवश्यकता है कि प्रत्येक व्यक्ति के प्राणों की रक्षा की जाए।
ठीक है, लेकिन वो दायित्व कब निभाया जाएगा, ये बड़ा और अहम सवाल है। जब इस तरीके की घटनाएं सामने आ रही हैं तो वाकई में सामने आना चाहिए धर्म गुरुओं को भी हिफाजत।
प्रत्येक व्यक्ति वो
हुसैन आलम साहब, आपके पास फिर लौट रही हूं सर। हालांकि आप शुरुआत में ही कुछ ऐसी बातें कह चुके हैं जिसके बाद मुझे लगता है कि आप, आपके साथ जो मैं चर्चा करना चाह रही थी और जो आपसे मैं चाह रही थी कि आप कहें वो शायद नहीं निकल कर आएगा, लेकिन फिर भी जी आनंद जी,
पर में ये ये कंफ्यूज है, ये कन, ये कंफ्यूज है, ये ये कंफ्यूज है, इसलिए विश्वास नहीं किया जा सकता कि जो कहेंगे वो सही कहेंगे। इसलिए आवश्यक है कि प्रत्येक जो मुस्लिम धर्म का बड़ा व्यक्ति है, पढ़ा लिखा व्यक्ति है, उसे ये लोगों से गुजारिश करनी चाहिए कि इस समय नमाज के लिए या पूजा के लिए इबादत गाह में मस्जिदों में जाने की आवश्यकता नहीं है।
ठीक है, ठीक है आनंद जी, बिल्कुल देखिए ये यही हम ABP Ganga के माध्यम से कोशिश करेंगे। हिफाजत हुसैन आलम साहब, अब आप तमाम इन घटनाओं को देखते हुए देखिए पुलिस पर पथराव भी हो रहा है, थूका भी जा रहा है, महिला नर्स जो हैं उनके साथ अभद्रता हो रही है, अश्लीलता हो रही है।
अपने घरों पर अपने स्थानों से ही आवश्यक है कि आप अच्छे कदम उठाएं।
अब आप बताइए क्या मैसेज देंगे आप ABP Ganga के दर्शकों को, क्या बोलेंगे आप, किस तरीके से समझाएंगे सर? कंक्लूजन चाहिए, सबूत नहीं मांगने।
मैं नहीं नहीं, अगर ऐसी घटना हुई है तो सर्वप्रथम मैं जो तो पथराव वाली तो मैं मैंने अपने आंखों से देखा हूँ और पूरा पूरा मुस्लिम समाज और पूरा हिंदुस्तान शर्मसार है इस घटना से कि ऐसी घटना जो हुई है, जो पथराव हुआ डॉक्टरों पर, इसका मैं घोर निंदा करता हूँ, कड़ी आलोचना करता हूँ।
अभी भी ये अगर बोल रहे हैं, ये लगातार देख भी नहीं रहे कि घटनाएं हुई है, ये शर्मनाक घटनाएं देश में घटी है, फिर भी ये अगर शब्द का प्रयोग करके प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रहे हैं कि ये संजीदा नहीं है इस विषय को लेकर के।
और हमारे बस में होता तो हम उनको सज़ा भी देते, लेकिन भारत के संविधान में नहीं है कि कानून के अंतर्गत ही वो सज़ा पाएंगे। उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए जिन्होंने पुलिस और उसके ऊपर पथराव किया है डॉक्टरों के ऊपर, जो डॉक्टर हमारे देश के मैसेज में ये, हाँ, एक लाइन बोलने के बाद, एक लाइन एक लाइन देने के बाद मैं संदेश दूंगा मैम कि गिरी साहब ने भी बोला कि जो जमात में भीड़ जुटी और जा सारी चीज़ें, क्या हमारे देश की एजेंसियां इतनी सतर्क नहीं थी?
मैसेज दीजिए सर, संदेश दीजिए सर, संदेश दीजिए उन लोगों को जो अश्लीलता कर रहे हैं, संदेश दीजिए छोटा सा, समय की कमी है मेरे पास। जी, समय नहीं है सर मेरे पास, संदेश दे दीजिए जल्दी से। चलिए ठीक है सर, मतलब आरोप प्रत्यारोप करना है, उपाय नहीं ढूंढना है।
दस दिन बाद उनको पता चला कि भारत हमारे जमात में भी, अरे मरकज में विदेशी है।
ठीक है सर, मुझे शुक्रिया करना पड़ेगा आप सभी को, वक्त की कमी है सर मेरे पास, वक्त की कमी है मेरे पास, मुझे आप सभी का शुक्रिया करना पड़ेगा।
नहीं नहीं, मेरा संदेश।
लेकिन सवाल यही है कि ये जो सोच पनप रही है, ये सोच आखिरकार कितनी घातक है समाज के लिए, और ऐसे वक्त में जब सबको एकजुट होना है तो ये जिस तरीके का माहौल हो रहा है और जमातियों के नाम पर जिस तरीके का खेल हो रहा है और जिस तरीके की घटनाएं आ रही हैं, उससे कितना नुकसान इस देश को होगा, ये समझना होगा आपको। इसी के साथ इस खास पेशकश में बस इतना ही। आप देखते रहिए ABP Ganga.